उड़द की दाल के 10 चमत्कारी फायदे जो आपकी हर बीमारी को जड़ से उखाड़ फेंकेंगे, आइए जान लेते हैं। नंबर एक, शक्तिदायक उड़द दाल का आटा 500 ग्राम, गेहूं का आटा 500 ग्राम व पीपल का चूर्ण 5 ग्राम लें और उसमें 100 ग्राम घी मिलाकर चूल्हे पर पकाकर 40-40 ग्राम वजन के लड्डू बना लें। रात को सोने के समय एक लड्डू सेवन करके ऊपर से 250 मिलीलीटर दूध पी लें। इसके प्रयोग में खट्टे, खारे व तेल वाले चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए, जिससे शरीर क्षीण नहीं होता और शारीरिक ताकत बढ़ती है। नंबर दो, सफ़ेद दाग। काले उड़द को पीसकर सफ़ेद दागों पर दिन में तीन चार बार दागों पर लगाने से सफ़ेद दागों का रंग वापस शरीर के बाकी रंग की तरह होने लगता है। नंबर तीन, गंजापन। उड़द की दाल को उबालकर पीस लें। रात को सोने के समय सिर पर लेप करें। इससे गंजापन धीरे धीरे दूर होकर नए बाल आने शुरू हो जाते हैं। नंबर चार, शारीरिक शक्ति के लिए उड़द का एक लड्डू रोज़ाना खाकर उसके बाद दूध पीने से शक्ति बढ़ती है। नंबर पाँच, अर्धांगवात। उड़द व सौंठ को चाय की तरह उबालकर इसका पानी पीने से लाभ होता है। नंबर छः, हिचकी। साबुत उड़द जले हुए कोयले पर डालें और इसका धुआं सूंघें, इससे हिचकी खत्म हो जाती है। नंबर सात, नक्सीर व सिर दर्द में उड़द दाल को भिगोकर व पीसकर ललाट पर यानी कि माथे पर लेप करने से नक्सीर व गर्मी से हुआ सर दर्द ठीक हो जाता है। नंबर आठ, फोड़े। फोड़े से गाढ़ी पीप निकले तो उड़द की पट्टी बांधने से लाभ होता है। नंबर नौ, नासा रोग। उड़द का आटा, कपूर व लाल रेशमी कपड़े की राख को पानी में मिलाकर सर पर लेप करने से नासा रोग में लाभ होता है। नंबर दस, पेशाब के साथ धातु का जाना। उड़द दाल का आटा 10 से 15 ग्राम लेकर उसे गाय के दूध में उबालें, फिर उसमें घी डालकर थोड़ा गरम-गरम सात दिनों तक लगातार पीने से मूत्र के साथ धातु का निकलना बंद हो जाता है। नंबर ग्यारह, पेशाब का बार-बार आना। अगर एक चम्मच आंवले के रस में आधा चम्मच हल्दी और एक चम्मच शहद मिलाकर खाएं तो पूरा लाभ होता है। तो दोस्तों, ये थे उड़द की दाल के कुछ चमत्कारी फ़ायदे। तो मिलते हैं ऐसी ही किसी अच्छी जानकारी के साथ नई वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।